जी।
मुख्यमंत्री का ही बयान छपा है जिसमें उन्होंने कहा है कि हमारा तो नुकसान हो रहा है और लोग कह रहे हैं फैमिली ड्रामा है।
जी। हम्म। जी।
अपने साथ संजीव भाई कह रहे हैं कि कोई नुकसान नहीं है।
जी।
तो अब यह तय करें और मुख्यमंत्री जी तय करें कि नुकसान क्या होना है।
हम्म।
लेकिन हमारा निश्चित मानना है कि एक तयशुदा ड्रामा था जिसकी स्क्रिप्ट भी तय थी, डायरेक्टर भी तय था और भूमिकाएं भी सबकी तय हैं और उसी तय के कार्यक्रम के तहत ये काम हुआ।
जी। हम्म। जी।
मुख्तार अंसारी का मत लेने से परहेज नहीं था, गाहे बगाहे जब जरूरत हुई सरकार के साथ खड़े होने में परहेज नहीं था।
हम्म। हम्म।
और अब परहेज एक बात, दूसरी बात कि खुद शिवपाल यादव जी जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उन्होंने उसमें कहा था कि मुख्तार के ज्वाइनिंग की बात नहीं कही थी, लेकिन कौमी एकता दल के विलय की बात थी।
जी। जी।
यानी जब विलय हो रहा था तब भी मुख्तार अंसारी से दूरी बनाए रखने की बात थी।
जी।
उसके बाद जो घटनाक्रम हुआ पता है कि मुख्यमंत्री जी नाराज हुए, नाराजगी उनकी जग जाए।
वो बात अलग है कि शायद किसी और कारणों से मुख्तार अंसारी को इतनी जल्दी फिर लखनऊ जेल में शिफ्ट कर दिया गया हो, वो बात अलग है। खैर उस मुद्दे को अलग बात करेंगे हम। जी।
हाँ, नहीं, मैं, मैंने, मैंने फिर ये कहा, मैं, मैं इस पूरे विस्तार की घटना ये है।
जी।
उसके बाद शिवपाल जी से सवाल होता है, उन्होंने कहा कि नहीं नहीं परिवार में कोई रिफ्ट नहीं है, सब कुछ ठीक चल रहा है।
हम्म।
कल मंत्रिमंडल का विस्तार था, शिवपाल जी नहीं गए, वो पार्टी के मुख्य प्रवक्ता हैं, बाकी किसी प्रवक्ता की स्थिति नहीं हुई।
जी। जी। जी।
अमर सिंह को सफाई देनी पड़ी कि शिवपाल जी नाराज नहीं है, और शिवपाल जी ने कहा कि आज कुछ नहीं बोलूंगा।
जी। जी। जी।
राजनीति में जो घटनाएं घटित होंगी उसमें तर्क और वितर्क, पक्ष और विपक्ष दोनों होता है।
हम्म। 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 जी।
अगर परिवार के सदस्य बाहर निकलकर यह संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं तो परिवार का नुकसान चाहे जो हो रहा हो, लेकिन राज्य की जनता का भी नुकसान है।
जी। जी। हम्म।
और इनके इसी अंतर्विरोध के कारण राज्य की कानून व्यवस्था भी ध्वस्त हो रही है और राज्य का विकास भी अवरुद्ध है।
जी।
आप बताइए, मंत्री के नाते मुख्यमंत्री कोई मुख्यमंत्री का कोई कार्यक्रम हो और उस विभाग का कार्यक्रम हो, क्या मंत्री की मर्यादा नहीं है कि मुख्यमंत्री के कार्यक्रम में जाएं?
जी।
शिवपाल यादव जी उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री हैं और अखिलेश यादव मंत्री हैं, आदरणीय सत्यदेव जी हैं, मंत्री रहे हैं, जानते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
एक मर्यादा है, ये मर्यादाएं भी टूट रही हैं।
जी। जी।
तो ये परिवार की पार्टी हो सकती है, परिवार की सरकार नहीं।
हम्म।
जनता ने भरोसा किया और वो भरोसा लगातार सरकार में बैठे लोग उस भरोसे को तोड़ रहे हैं।
हम्म। जी।
स्वाभाविक है, लोकतंत्र में जनता के पास पांच साल में फैसला लेने का अधिकार आता है, जब आएगा तो फैसला लेगी। संजीव भाई कह रहे हैं कि पिछली बार से ज्यादा चुन के आएंगे, तो हो सकता है इनकी सेफोलॉजी हो, इनके पास कोई जानकारी हो, कोई ज्योतिषी अंकगणित हो, पर फैसला जनता को करना है।
हम्म।